Hello guys, welcome back to our YouTube channel. तो इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे क्लास टेंथ का chapter number first real numbers जिसके mcqs, because अब की बार हमारे mcqs बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल रखने वाले हैं। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है हमारे पास, the exponent of two in the prime factorization of 144 is. अब मैं आपको यहाँ पर ट्रिक्स बताऊंगा कि किस तरीके से आपको क्वेश्चन को सॉल्व करना है। ऐसा नहीं है कि प्राइम फैक्टराइजेशन ऑफ 144 तो आपको बोलूँ मैं 144 के आप प्राइम फैक्टर्स करने बैठ जाओ और करो, नहीं, हमारे पास में इतना टाइम नहीं है जिससे कि हम mcqs में भी हम इतना टाइम लगाएं, because mcqs हमारे पास में है, ए बी सी डी हमारे पास में ऑप्शन है, हमें बस सिर्फ टिक करना है, देखना है क्वेश्चन को, ट्रिक लगानी है और फटाफट से करना है ना। Less time consuming method use करेंगे हम हर एक mcqs को सॉल्व करने में। क्लियर है। अब देखिए यहाँ पर हमें क्या करना है, हमें 144 का क्या निकालना है, एक तरह से the exponent of 2 in the prime factorization of 144। तो 144 इस क्वेश्चन में हमें क्या करना है, 144 के जो प्राइम फैक्टर्स होंगे है ना, उनमें एक्सपोनेंट 2 की कितनी होगी ये आपको बताना है। तो कैसे करेंगे, ट्रिक बता रहा हूँ मैं आपको। 144 है, 144 के आप फैक्टर्स निकालिए तो आपको पता है 144 जो है वो 12 का स्क्वायर होता है, मतलब हम 12 इंटू ट्वेल्व के फॉर्म में लिख सकते हैं इसको, 144 को बिल्कुल लिख सकते हैं। अब और इसे फैक्टराइज करिए तो फोर, फोर, ट्वेल्व को हम क्या लिख सकते हैं, फोर इंटू थ्री। ट्वेल्व को क्या लिख सकते हैं हम, फोर इंटू थ्री। अब मुझे बताइए फोर क्या है हमारी, टू की पावर टू है, फोर क्या है हमारी, टू की पावर टू है। थ्री से तो हमें कोई मतलब नहीं है, बिकॉज हमें क्या बताना है, एक्सपोनेंट ऑफ टू बताना है। तो टू की पावर टू और टू की पावर टू कितना हो जाएगा भाई, टू की पावर फोर हो जाएगा। क्लियर है। तो कितनी पावर होगी, एक्सपोनेंट कितनी होगी, फोर पावर होगी, फोर एक्सपोनेंट होगी टू की, किसमें, प्राइम फैक्टराइजेशन ऑफ 144 में। क्लियर है। इस तरीके से अपने को करना है, ऐसा नहीं है <coughs> कि हमें 144 के प्राइम फैक्टर्स निकालने और फिर करने, नहीं। ठीक है, क्लियर है बात। चलिए आगे बढ़ते हैं। Question number second, the LCM of two numbers is 1200, which of the following can not be their HCF. आपको क्या कह रहा है question, the LCM of two numbers is 1200, जो दो नंबर्स का एलसीएम क्या है हमारा 1200 है, which of the following can not be their HCF. अब एक बात ध्यान रखना, पॉइंट वाली बात कह रहा हूँ कि आपको हमेशा याद रखना है एलसीएम को डिवाइड करेगा एचसीएफ पूरा पूरा। क्लियर है, एलसीएम को डिवाइड करेगा कौन, एचसीएफ। <coughs> ठीक है, तो कौन सा एचसीएफ नहीं होगा, देखो 600 एचसीएफ होगा, बिल्कुल होगा। 1200 को डिवाइड कर रहा है 600, बिल्कुल होगा। 500 क्या डिवाइड कर रहा है, नहीं। 400 डिवाइड कर रहा है, 200 डिवाइड कर रहा है <coughs> लेकिन 500 नहीं कर रहा है। तो क्या क्वेश्चन में क्या पूछा है आपसे, which of the following can not be their HCF, भैया 500 नहीं होगा, 500 इसका राइट आंसर होगा। क्लियर है बात। 600 डिवाइड कर रहा है, 400 कर सक, 400 कर रहा है, 200 कर रहा है, तो ये एचसीएफ हो सकता है, बट 500 नहीं होगा। क्लियर है, कौन सा नहीं हो सकता है, 500 नहीं हो सकता है, बस डिवाइड करना है सिंपली। ठीक है। <coughs> क्वेश्चन नंबर थर्ड देखिए, क्वेश्चन नंबर थर्ड है हमारे पास टू की power three into if n is equals to 2 की पावर 3 into 3 की पावर 4 into 5 की power 4 into 7, then the number of consecutive zeros in n, where n is a natural number क्वेश्चन कह रहा है आपको कि n is equals to ये है आपके पास में and then the number of consecutive zeros आपको आपको बताना है n के अंदर नंबर ऑफ कॉन्जिक्यूटिव जीरोस बताने हैं। कॉन्जिक्यूटिव जीरोस मतलब क्या होता है, जैसे कि फॉर एग्जांपल मैंने एक नंबर लिखा three zero five eight seven zero zero और मैं आपसे पूछूँ कि नंबर ऑफ जीरोस बताइए, तो आप बोलोगे नंबर ऑफ जीरोस इसके अंदर थ्री है, ठीक है। बट मैं आपको बोलूँ नंबर ऑफ कॉन्जिक्यूटिव जीरोस बताइए, तो एंड के जो कॉन्जिक्यूटिव होते हैं, कॉन्जिक्यूटिव मतलब एक साथ, इनको बोलोगे तो नंबर ऑफ कॉन्जिक्यूटिव जीरोस कितने हैं यहाँ पर, टू है, ठीक है। तो एंड के जीरोस बताने, नंबर ऑफ कॉन्जिक्यूटिव जीरोस बताने अपने को, क्लियर है। अब यहाँ पर पूछा है then the number of consecutive zeros in n where n is a natural number. अब कैसे करेंगे, ट्रिक बता रहा हूँ मैं आपको, टू की पावर थ्री इंटू थ्री की पावर फोर, फाइव की पावर फोर इंटू सेवन। अब यहाँ पर अपन कॉन्जिक्यूटिव जीरोस कैसे बताएं, तो हमारे को कैसे बताना होता है, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर सबसे पहले <coughs> जो लेस पावर कितनी है यहाँ पर, फाइव की पावर, टू की पावर थ्री है, ठीक है, और फाइव की पावर हमारी फोर है। तो कितने टाइम्स है ना, देखो टू की पावर और फाइव की पावर के फॉर्म में तो होते हैं जीरोस हमारे, आपने पढ़ा होगा ये चैप्टर। तो टू की पावर, टू की पावर और फाइव की पावर के फॉर्म में होते हैं, टू की पावर एम इंटू फाइव की पावर एन के फॉर्म में होता है हमारा जीरोस, ठीक है, एंड में। तो टू की पावर थ्री है यहाँ पर, फाइव की पावर फोर है, और जो मैक्सिमम पावर होती है वही जित उतने ही क्या होते हैं हमारे नंबर ऑफ जीरोज होते हैं। तो मैक्सिमम पावर कितनी है, फोर है, तो फोर ही नंबर ऑफ जीरोज होंगे। तो इसका आंसर क्या होगा, फोर होगा। <coughs> क्लियर है। टू की पावर थ्री और फाइव की पावर फोर लिखोगे, थ्री की पावर और सेवन से मतलब नहीं है हमारा, हमें मतलब है टू की पावर और फाइव की पावर से, because हमारे नंबर ऑफ जीरोज जो होते हैं, जो हमारे जीरोज होते हैं किसी भी नंबर के अंदर, वो टू की पावर एम और फाइव की पावर एन के फॉर्मेट के अंदर होंगे। क्लियर है। तो टू की पावर थ्री और फाइव की पावर फोर आप इसमें से निकालिए, और टू की पावर थ्री और फाइव की पावर फोर में देखिए मैक्सिमम पावर कौन सी है, फाइव की पावर फोर है, तो फोर <coughs> हमारे नंबर ऑफ जीरोस होंगे। क्लियर है। चलिए <coughs> अब देखिए यहाँ पर फोर्थ क्वेश्चन है हमारे पास, the sum of the exponents of the prime factors in the prime factorization of 196 is. अब आपसे क्या पूछा है, the sum of the exponent of the prime factors of the prime factorization of 196। तो प्राइम फैक्टराइजेशन ऑफ 196 आप करिए तो 196 सिंपल सी बात है 14 का स्क्वायर होता है, 14 इंटू फोर्टीन हम कह सकते हैं, ठीक है। 14 को आप करिए टू इंटू सेवन के फैक्टर्स में, <coughs> 14 को फिर से करिए टू इंटू सेवन के फैक्टर्स में, तो यहाँ पर क्या हो रहा है, टू की पावर तो टू हो रहा है और सेवन की पावर टू हो रहा है। अब देखिए यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ पावर्स कितनी है भाई, टू आ रहा है एक तो और टू आ रहा है, टू प्लस टू करिए, एक्सपोनेंट का हमारे को सम ही तो करवाना है। क्वेश्चन कह रहा है the sum of the exponent of the prime factors, तो टू और टू इनको आप सम कर दिए तो क्या आ रहा है, फोर आ रहा है, इसका आंसर क्या होगा, फोर होगा। इतनी जल्दी से आपको क्वेश्चन को सॉल्व करना है। mcqs है भाई, mcqs को हमारे को इतना ज़्यादा मेथड नहीं दिखाने वहाँ पर, ठीक है। वहाँ पर आपका टीचर मेथड को चेक नहीं करेगा कि इसने बच्चे ने क्या किया है, वो चेक नहीं करना है, उसको तो ए बी सी डी से मतलब है। तो हमारे को जितना अच्छा स्ट्रेटजी लगानी है उतनी अच्छी हम लगाएंगे। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है हमारे पास, the number of decimal places after which the decimal expansion of the rational numbers 23 divided by 2 की पावर 2 इंटू फाइव will terminate is.
क्वेश्चन क्या कह रहा है आपको, ये कह रहा है the number of decimal places after which the decimal expansion of the rational numbers 23 divided by 2 की पावर 2 इंटू 5 की पावर will terminate is. तो कितने नंबर ऑफ डेसिमल के बाद में टर्मिनेट होगा, तो देखिए 23 आपको लिखना है डिवाइडेड बाय क्या बोला है भाई 2 के पावर 2 इंटू 5। अब यहाँ पर देखो सिंपल सी बात है, 2 की पावर 2 है और 5 है, तो कितने नंबर ऑफ प्लेस, कितने नंबर डेसिमल के बाद में टर्मिनेट होगा, सिंपल सी बात है 2 की पावर और 2 की पावर 2 और 5 की पावर, 2 की पावर एम और 5 की पावर एन के फॉर्मेट में होता है नंबर ऑफ जीरोस, ठीक है, और नंबर ऑफ डेसिमल प्लेसेस भी। तो 2 की पावर 2 मैक्सिमम पावर क्या है बेटा, मैक्सिमम पावर है 2 की पावर 2, 2 की पावर 2 और 5 की पावर में मैक्सिमम पावर क्या है, यहाँ पे तो 5 की पावर 1 है, यहाँ पर 2 की पावर 2 है, तो मैक्सिमम पावर क्या हुई 2 ही, तो 2 ही इसका आंसर होगा, राइट आंसर 2 होगा। क्लियर है बात, कोई दिक्कत? चलिए क्वेश्चन नंबर 6 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 6 है if A and B are two odd prime numbers such that A is greater than B then A square minus B square is. अब देखिए यहाँ पर जब भी इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं तो यहाँ पर आपको ज़्यादा मेथड नहीं लगाना है। यहाँ पर आप क्या करिए, if A and B are two odd prime numbers, अब ऑड प्राइम नंबर्स बोला है ना, ए और बी को टू ऑड प्राइम नंबर्स बोला है, तो आप मान लीजिए ए को तो क्या ऑड प्राइम नंबर, देखो प्राइम नंबर्स मानिए और ऑड मानना है, तो ऑड प्राइम नंबर्स कौन सा हुआ, एक तो 3 हुआ और एक बी को मान लीजिए 5 है, ठीक है, और <coughs> सॉरी हाँ 3 और 5। अब देखो यहाँ पर 3 और 5 नहीं मानना चाहिए, इसको 5 मानो और इसको 3 मानो, because यहाँ पर a is greater than B बोला है, ठीक है। और यहाँ पर देखो मैंने 5 और 3 ले लिया, और नंबर्स ले लिए दोनों, और प्राइम नंबर्स ले लिए, ठीक है। अब ए स्क्वायर करना है, मतलब ए का स्क्वायर करिए, 5 का स्क्वायर करेंगे 25, और बी का स्क्वायर करिए, 3 का स्क्वायर होता है 9, 25 माइनस 9 कितना होता है, 16 होता है, क्लियर है। और 16 क्या होता है, 16 क्या है हमारा, 16 है हमारा इवन नंबर। और आप अपनी तरफ से लगा लीजिए, दो ऑड प्राइम नंबर्स रख लीजिए ए और बी में, और फिर सॉल्व करके देखिए हमेशा क्या आएगा बेटा, इवन नंबर आएगा, तो एन इवन नंबर इसका आंसर होगा। तो mcqs अगर आपके बोर्ड में आते हैं तो इस टाइप से आप स्ट्रेटेजी लगा के क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 7 है हमारे पास, if two positive integers A and B are expressible in the form A is equal to P Q square and B is equal to P cube Q and P Q being prime numbers then LCM A B is, LCM A B, A और बी का एलसीएम बताना है, तो ए किस फॉर्मेट में लिखा हुआ है, पी क्यू स्क्वायर, तो पी क्यू स्क्वायर लिखिए, एंड बी किस फॉर्मेट में लिखा हुआ है, P cube, P cube Q, ठीक है। हमें क्या बताना है बेटा, हमें एलसीएम बताना है। एलसीएम मतलब क्या होता है, एलसीएम में हमेशा हम क्या देखते हैं, एलसीएम में देखते हैं ग्रेटेस्ट पावर। क्या देखते हैं एलसीएम में हमेशा, क्या देखते हैं, ग्रेटेस्ट पावर। क्या देखते हैं, ग्रेटेस्ट पावर। और एचसीएफ में क्या, एचसीएफ में क्या देखते हैं, लोवेस्ट पावर। एलसीएम में क्या देखते हैं, लोवेस्ट पावर। अब यहाँ पर अगर एलसीएम, एलसीएम निकालना है तो एलसीएम में ग्रेटेस्ट पावर देखेंगे। देखो पी की यहाँ पर एक पावर है, यहाँ पर पी की तीन पावर है, तो ग्रेटेस्ट पावर क्या हो गई, पी की पावर 3। यहाँ पर क्यू की पावर 2 है, यहाँ पर क्यू की पावर 1 है, तो ग्रेटेस्ट पावर क्या हो गई, क्यू की पावर 2। यही हमारा एलसीएम होगा, किसका, इनका। तो पी क्यूब और क्यू टू, तो पी क्यूब क्यू टू, ये इसका आंसर होगा। क्लियर है बात। अब देखिए एट्थ क्वेश्चन है, if two positive integers A and B are expressible in the form, बिल्कुल सिमिलर क्वेश्चन है, कोई दिक्कत नहीं है। P Q being prime numbers then H C F A B is, ए बी इसका जो एच सी एफ होगा वो क्या होगा, <clears throat> आपको ये निकालना है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर शायद क्यूब होगा मेरे हिसाब से, क्यूब या स्क्वायर जो भी है, चलिए देख लीजिएगा। तो हम तो ये ले लेते हैं। तो पी क्यू स्क्वायर एक नंबर है और पी स्क्वायर क्यू एक नंबर है। हमें क्या निकालना है, H C F. H C F में मैंने अभी आपको बताया लोवेस्ट पावर होती है, एच सी एफ में हमेशा क्या लेते हैं, लोवेस्ट पावर। तो एच सी एफ हमें निकालना है, तो एच सी एफ में देखिए पी और पी स्क्वायर में लोवेस्ट पावर क्या है बेटा, पी है। क्यू स्क्वायर और क्यू में लोवेस्ट पावर क्या है, क्यू है। तो इसका एच सी एफ क्या होगा, पी क्यू होगा। क्लियर है। देखिए कितना सा टाइम लग रहा है अपने को, आगे सॉल्व करने की जरूरत ही नहीं। क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए, if two positive integers, if two positive integers a, a क्या लिखा हुआ है ये, शायद प्लस एन जो भी है, and n are expressible in the form m is equal to m होगा शायद, हाँ ये m and n are expressible in the form m is equal to p cube, P Q cube and n is equal to p cube Q square, where P Q are prime numbers, then H C F M N. अच्छा, इनका एल सी अपने को एच सी एफ निकालना है, तो आप लिख लीजिए पी क्यू क्यूब एंड यहाँ पर एन की जगह लिखिए पी क्यूब क्यू स्क्वायर। अब हमें क्या निकालना है, H C F. H C F मैंने मैं बताया आपको क्या, हमेशा क्या होता है, एच सी एफ में हम क्या लेते हैं, लोवेस्ट पावर लेते हैं। लोवेस्ट पावर मतलब लोवेस्ट, देखिए यहाँ पर पी और पी क्यूब में देखिए कौन सा लोवेस्ट है, पी है। क्यू क्यूब और क्यू स्क्वायर में देखिए कौन सा लोवेस्ट है, क्यू स्क्वायर है। पी क्यू स्क्वायर कहाँ पर है भाई, ये रहा, बी ऑप्शन राइट है। क्लियर है। देखिए question number tenth, if the LCM of A and eighteen is thirty six and the HCF of A and eighteen is two, then A is equals to क्या होगा। तो if the LCM of A and eighteen is thirty six, तो ए और एटीन का जो एच, एलसीएम है वो थर्टी सिक्स है। तो देखो भाई एलसीएम क्या है हमारा, एलसीएम जो है वो थर्टी सिक्स है, ठीक है, और HCF of A and eighteen is two, HCF जो है वो क्या है हमारा टू है, ठीक है। किसका, ए और एटीन का, किसका, ए और एटीन का। आपको एक रिलेशनशिप पता होगा, LCM into HCF is equals to product of A and B, product of number one and number two, A and A into product of B, number B, ठीक है। ए इंटू बी लिख लीजिए आप, प्रोडक्ट ऑफ नहीं, आप ऐसे लिख लीजिए ए इंटू बी, मतलब ए और बी क्या है, नंबर है दोनों, ठीक है। तो एलसीएम क्या है भाई, थर्टी सिक्स है, रखिए। एचसीएफ क्या है, टू है। ए क्या है, ए एक नंबर है मान लीजिए, और बी क्या है, बी एक दे रखा है एटीन, ठीक है। दो नंबर दिए हुए ए और ए एंड एटीन, तो ए तो ए मान लिया मैंने, बी को एटीन मान लिया। <coughs> अब देखिए ए की हमारे को वैल्यू निकालनी, एटीन को हम यहाँ पर ट्रांसपोज करते हैं, एटीन टू जा थर्टी सिक्स, टू टू जा फोर, तो ए की वैल्यू कितनी निकली है, ए की वैल्यू फोर निकली। हमें ए की वैल्यू तो निकालनी थी, ए की वैल्यू हमारी फोर निकली। Option number C is correct. Clear है। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ है, the HCF of ninety five and one fifty two is. अब देखो यार ये ऑप्शन से होगा, ये ऑप्शन से होगा, करना ही नहीं है इस क्वेश्चन को, ठीक है। कर भी सकते हो आप, आपकी इच्छा है, बट आप क्यों टाइम ले रहे हो यार, मैं फिर से कह रहा हूँ टाइम बचाना चाहता हूँ आपका। देखिए the HCF of ninety five and one fifty two, अब मुझे एक बात बताइए, नाइन्टी फाइव और वन फिफ्टी टू का एचसीएफ जो होगा <coughs> 95 और 152 का जो एचसीएफ होगा वो 95 और 50 152 से कम ही होगा, 152 से तो कम होगा। देखो एचसीएफ मतलब क्या होता है, एचसीएफ का ट्रिक बता रहा हूँ मैं आपको। जब भी दो नंबर्स तीन नंबर जितने का भी एचसीएफ निकालना है, क्या लो, एचसीएफ निकालने के लिए सबसे लोवेस्ट नंबर लो, सबसे लोवेस्ट नंबर लो। लोवेस्ट नंबर दिख रहा है आपको 95 और 152 में, कौन है भाई लोवेस्ट? 95, ठीक है। अब 95 को फैच करना है, है ना। अब मैं ऑप्शन से करा रहा हूँ, देखो 95 को 57 डिविजिबल कर रहा है, नहीं कर रहा है, छोड़ो। 1 डिविजिबल कर रहा है, बिल्कुल कर रहा है, 1 को आप रखो साइड में, अभी 1 को रखो, ठीक है। 19 डिविजिबल कर रहा है, अब देखो 19 को डिविजिबल करोगे तो 95 हो रहा है बिल्कुल, और 19 152 को कर रहा है क्या, एक बार चेक करिए। <coughs> तो उन्नीस दूनी उन्नीस उन्नीस अट्ठे एक सौ बावन बिल्कुल कर रहा है, ठीक है, 8 टाइम्स जा रहा है, तो 19 इसका क्या होगा हमारा आंसर होगा। 38 कर रहा है क्या, 38 नहीं कर रहा है, तो 38 भी गलत, तो इसका आंसर क्या होगा हमारा 19 होगा। सिंपल सी बात है, ऑप्शन से करो आप, <coughs> करने की आपको ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है। 1 तो नहीं होगा, देखो अगर 19 से भी नहीं होता तो फिर इसका <coughs> 1 होता है, जिसका एचसीएफ कुछ भी नहीं होता है उसका एचसीएफ क्या होता है, 1 होता है। अगर ऑप्शन में कुछ भी नहीं मिल रहा है, 1 दिख रहा है और कुछ भी ऑप्शन ए भी नहीं हुआ, सी भी नहीं हुआ, डी भी नहीं हुआ, तो फिर इसका आंसर क्या होता है, बी होता। बट यहाँ पर क्या हुआ, 19 से ये डिविजिबल हो रहे हैं दोनों, <coughs> तो 19 इसका राइट आंसर है, ठीक है। If H C F twenty six one sixty nine thirteen, the L C M क्या होगा बताओ, 26, तो एच सी एफ 26 और 169 का 13 है, और एल सी एम बताना है आपको, <coughs> तो वही वाला रिलेशनशिप ले लो, H C F into L C M और ए इंटू बी, और ए इंटू बी में लिख दो आप छब्बीस इंटू एक सौ उनसत्तर, और L C F H C F आपको दे रखा है 13, एल सी एम आपको नहीं दे रखा है, तो एल सी एम तो यहीं रखो, 13 को आप ले जाओ ट्रांसपोज कर दो, तो 13 से 13 दूना छब्बीस, एक सौ उनसत्तर को दो बार कर दो, तो नौ दूनी अट्ठारह, दो छः दूनी बारह तेरह, और दो एकम दो तीन सौ अड़तीस, ठीक है। और इसको ऑप्शन से भी कर सकते थे यार, इसको ऑप्शन से भी कर सकते थे। कैसे ऑप्शन से, देखो मैं बताता हूँ आपको। If H C F twenty six और वन सिक्सटी नाइन, <coughs> तो आपको 26 और एक सौ उनसत्तर का ही तो H C F L C M निकालना है। एल सी एम हमेशा क्या होगा, इन दोनों नंबर से तो ज़्यादा ही होगा, 26 और एक सौ उनसत्तर, या तो एल सी एम ये एक सौ उनसत्तर भी हो सकता है या इससे ज़्यादा होगा। <coughs> अब देखो 26 है कम है, 52 है कम है, 13 है कम है, एक सौ उनसत्तर से ज़्यादा कौन है, 338 है, तो 338 ही तो इसका आंसर होगा। ऑप्शन से भी आप जा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, बस थोड़ा सा लॉजिक लगाना है आपको अगर आपके बेसिक्स क्लियर है तो। If A is equal to two की power three into three, B is equal to two into three into five, C is equal to three की power n into five and L C M A B C, then N की वैल्यू आपको बतानी है। देखो सिंपल सी बात है, ए टू की पावर थ्री इंटू थ्री, देखो यहाँ पर दे रखा है आपको ए बी और सी, ठीक है, समझना चीज़ को बहुत आसान है। टू की पावर थ्री इंटू थ्री, बी दे रखा है two into three into five, C दे रखा है थ्री की पावर एन इंटू फाइव, और आपको बोला है कि एलसीएम जो है ना, एलसीएम ए बी सी का मतलब इनका एलसीएम, इन पूरे का एलसीएम वो है टू की पावर थ्री इंटू थ्री की पावर टू इंटू फाइव, ठीक है। अब देखो टू की पावर थ्री है, बिल्कुल मिल गया टू की पावर थ्री, थ्री की पावर टू, थ्री की पावर टू मिल रहा है, देखो थ्री की पावर वन है, थ्री की पावर वन है, यहाँ थ्री की पावर एन है, मतलब थ्री की पावर टू एलसीएम होने का मतलब क्या है, यहाँ पर एन की वैल्यू क्या होगी भाई, एन की वैल्यू हमारी टू होगी, और फाइव तो अकेला है, फाइव तो दिख ही रहा है हमारे को अकेला, ठीक है। तो एन की पॉसिबल वैल्यू क्या है, टू है, तो टू इसका क्या होगा हमारा आंसर होगा, सिंपल सी बात है, ठीक है। हाईएस्ट पावर ही तो लेते हैं हम एलसीएम में, क्या लेते हैं हाईएस्ट पावर, तो टू की पावर थ्री टू, और देखो यहाँ पर टू की पावर थ्री है, यहाँ पर टू है, तो टू की पावर थ्री ग्रेटेस्ट पावर है, यहाँ पर थ्री की पावर वन है, यहाँ पर थ्री की पावर वन है, लेकिन यहाँ पर थ्री की पावर टू था, मतलब यहाँ पर थ्री की पावर एन की जगह क्या होगा, थ्री की पावर टू, जब भी तो ग्रेटेस्ट पावर बनेगा, ठीक है। और फाइव इकलौता है तो फाइव हमने लिख दिया, क्लियर है। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पे आइए। The decimal expansion of the rational number one four five eight seven, one four five eight seven divided by one two five zero, ठीक है। नंबर विल टर्मिनेट आफ्टर, कितने नंबर ऑफ डेसिमल प्लेसेस के बाद में ये आफ्टर, uh, मतलब ये नंबर जो होगा वो टर्मिनेट होगा, ये आपको चेक करना है। तो वन टू फाइव जीरो, देखो मैं तो आपको कहूँगा वन टू फाइव जीरो को फैक्टराइज करो तो आप कहोगे वन ट्वेंटी फाइव इंटू टेन हम कह सकते हैं, बिल्कुल कह सकते हैं। वन ट्वेंटी फाइव को भी फैक्टराइज करो तो पच्चीस इंटू पाँच कह सकते हैं, इसको हम कह सकते हैं पाँच इंटू दो, कोई दिक्कत नहीं है। पच्चीस इंटू पाँच मतलब क्या हुआ, देखो पाँच की पावर टू और पाँच की पावर वन मतलब ये पाँच की पावर तीन हो गया। एक सौ पच्चीस को हम पाँच की पावर तीन लिख सकते हैं, पाँच की पावर तीन और देखो ये पाँच एक है तो ये पाँच की पावर चार होगा, है ना, और ये टू, फाइव की पावर फोर और ये क्या हो गया हमारा टू हो गया। अब बताइए कितने नंबर, कितने प्लेसेस ऑफ डेसिमल के बाद में ये टर्मिनेट होगा, तो मैंने आपको बताया था मैक्सिमम पावर देखते हैं, फाइव की पावर फोर है, यहाँ पर टू की पावर वन है, तो मैक्सिमम पावर क्या है, फाइव की पावर फोर है, मतलब four number, four places, four decimal places के बाद में वो क्या होगा हमारा टर्मिनेट होगा। तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे, four decimal places, option number D is correct. Clear है। चलिए आगे बढ़ते हैं। <coughs> क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, फिफ्टीन है हमारे पास में, if P <coughs> if P and Q are co-prime numbers, then P square and Q square are co-prime. अब देखो यहाँ पर क्या है, <coughs> P and Q are co-prime numbers, then P square and Q square are क्या हो गए, ऑलवेज भी co-prime numbers. Because देखो इसका रीजन मैं आपको देता हूँ, P and Q are co-prime, co-prime number का मतलब मैं सबसे पहले आपको समझा देता हूँ। co-prime numbers मतलब दो नंबर्स होते हैं, उनका जो फैक्टर होना चाहिए ना, जो एच सी एफ होना चाहिए वो क्या होना चाहिए, वन होना चाहिए। कॉमन फैक्टर क्या होना चाहिए, वन होना चाहिए। वो होता है हमारा क्या, को प्राइम नंबर्स। क्लियर है बात। कॉमन फैक्टर क्या होना चाहिए, वन होना चाहिए। जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको बोल देता हूँ, जैसे कि थ्री एक नंबर लिया मैंने, प्राइम नंबर भी है, दोनों प्राइम नंबर भी होते हैं, तो थ्री लिया मैंने और एक मैंने फाइव लिया, ठीक है। और थ्री और फाइव लिया ना, इनके देखो अगर आप एच सी एफ देखोगे, जो इसका कॉमन फैक्टर देखोगे वो वन आएगा, <coughs> आएगा वन। तो ये दोनों क्या है हमारे एक तरह से को प्राइम नंबर्स हैं। अब देखो ये क्या कह रहा है, पी स्क्वायर। अब मैंने थ्री और फाइव ले लिया, पी और क्यू मैंने पी थ्री लिया, क्यू फाइव लिया। अब देखो ये क्या कह रहा है, पी स्क्वायर करिए तो थ्री का स्क्वायर करिए <coughs> और क्यू का स्क्वायर करिए मतलब फाइव का स्क्वायर करिए। थ्री का स्क्वायर करेंगे नाइन आएगा, फाइव का स्क्वायर करेंगे ट्वेंटी फाइव आएगा। ट्वेंटी फाइव प्लस नाइन अगर हम करेंगे तो कितना आएगा जल्दी से बताइए, तो पाँच नौ और चौंतीस और <coughs> तीन चार पाँच, कितना आएगा, फिफ्टी फोर आएगा। ये आएगा ना, फिफ्टी फोर कहाँ से आएगा, थर्टी फोर।